Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। आज है सैटरडे मॉर्निंग, बात करने वाले हैं Crypto Market के बारे में, क्या कुछ चल रहा है Crypto Market का हाल आज। और लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ग्लोबल Crypto Market कैप बढ़ता ही जा रहा है और मार्केट की जो बुलिश, बुलिश मार्केट है वो भी हमको बैक टू बैक देखने को मिलती जा रही है। धीरे धीरे ही सही लेकिन मार्केट के लेवल ऊपर जा रहे हैं। लेकिन यहाँ से ये नहीं कह सकते कि मार्केट अभी और नीचे नहीं जाएगा, ठीक है, या यहाँ से वो टाइम स्टार्ट हो गया जब मार्केट ऊपर की तरफ ही जाने वाला है, जितना डाउन जाना था उतना डाउन चला गया है, ठीक है। अभी ये चीज़, अ, पॉसिबल नहीं है, अभी बिटकॉइन आपको और भी नीचे के लेवल दिखा सकता है। हाँ, ये टेम्परेरी पंप हो सकते हैं, थोड़ा सा मार्केट स्टेबल रह सकता है, बुलिश हो सकता है, ठीक है। और 957 बिलियन डॉलर पे आ चुके हैं हम वापस, तो दि-, बिल्कुल 957 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप हो चुका है जो कि बढ़ रहा है और सीधा 1 ट्रिलियन डॉलर के करीब जा रहे हैं हम। और 2.1% लास्ट 24 आवर में पूरा Crypto Market ऊपर गया। मार्केट अगर देखें तो पूरा हरा भरा मार्केट हमको देखने को मिल रहा है। बिटकॉइन चल रहा है 21,200 पे और 21,287 पे जो है बिटकॉइन अभी ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखेंगे ये करंट प्राइस है बिटकॉइन के, 20,000 पे चल रहे थे 24 घंटे में, सीधा 21 पे आया, 20,700 से लेके ज़्यादा ऊपर का लेवल नहीं है, लेकिन हाँ 20 से 21 तक आया और twenty one four, twenty one thousand four hundred and seventy two का एक हाई भी लगाया बिटकॉइन ने। तो ये बिटकॉइन की परफॉर्मेंस रही है लास्ट 24 our के अंदर, क्योंकि बिटकॉइन के लेवल्स भी, बिटकॉइन के मूवमेंट बहुत ज़रूरी हैं Crypto Market के लिए। 21 से लेके 21 अगर आप देखें ये लेवल था, यहाँ से हम ऊपर भी गए फिर नीचे आए और अभी फिर जो है बिटकॉइन इसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है 21,000 डॉलर पे, लेकिन मार्केट यहाँ से नीचे के लेवल भी दिखा सकता है, ठीक है। और अगर हम देखें पूरा मार्केट यहाँ पे हरा भरा है। इथीरियम की बात करें तो इथीरियम रिकॉर्ड तोड़ जो है यहाँ पे ग्रीनरी हमको दिखा रहा है। तो बिल्कुल 1224 डॉलर पे इथीरियम के प्राइस चल रहे हैं और 6% मार्केट थोड़ा ऊपर जाता है तो लेकिन इथीरियम बहुत ज़्यादा ऊपर जाता है। और इथीरियम गिरा भी उसी उतनी तेज़ी से था जितनी, अ, तेज़ी से वो ऊपर जा रहा है। और प्राइस आ चुके हैं 95,000, 96,000 के अराउंड, मतलब सीधा 1 लाख के करीब इथीरियम पहुंच रहा है इस टाइम पे। काफ़ी अच्छी ग्रीनरी, 13% ये पिछले कुछ दिन के अंदर जो है ऊपर गया है, जो मार्केट ऊपर जा रहा है। तो अगर हम देखें यूएसडी कॉइन 1 डॉलर पे है, यूएसडीटी 3 नंबर पे है, बीएनबी कॉइन भी 240 डॉलर पे आ चुका है तकरीबन तकरीबन अगर आप देखेंगे 3.6% ऊपर है। तो मार्केट एकदम बुलिश है और Binance कॉइन भी काफ़ी अच्छा ऊपर आ चुका है। और एक्सआरपी रिपल जी हाँ वापस आ चुका है 6 नंबर के ऊपर 0.36 के साथ, हल्की सी ग्रीनरी है, 15% ये भी ऊपर गया है। और Binance यूएसडी आ चुका है 0.99 के साथ 7 नंबर पे, ठीक है। कार्डेनो की बात करें 0.50 पे चल रहा है और ये 8 नंबर पे आ चुका है, 2% ऊपर है। और सोलाना 41 डॉलर पे, सोलाना पिछले कुछ दिन में अगर आप देखेंगे सेवन डे का चार्ट तो 38 परसेंट तक ऊपर गई है। लास्ट 24 आवर में सेवन परसेंट ऊपर है और 41 डॉलर पे आ चुकी है। तो सोलाना भी लगातार अच्छी परफॉर्मेंस अपनी दिखा रही है। डॉज कॉइन भी कम नहीं है, 19 परसेंट गया लास्ट सेवन डेज में, 0.067 के साथ चल रहा है। 10 नंबर पे फिक्स है डॉज कॉइन, 4 परसेंट लास्ट 24 आवर में ऊपर गया है। इसके बाद पोलका डॉट भी 11 नंबर पे अगर आप देखेंगे, पोलका डॉट के जो लेवल्स हैं वो भी आ चुके हैं आठ डॉलर के ऊपर, थ्री परसेंट ऊपर गई है, ये भी फोर्टीन परसेंट तक जो है ऊपर गया है सात दिन के अंदर। डाई बारह नंबर पे और थर्टी नंबर पे अगर आप देखेंगे जहां ट्रॉन हुआ करता था वहां आज आ चुका है Shiba Inu. ट्रॉन आ चुका है फोर्टीन पे, Shiba Inu थर्टीन पे, zero point four time zero eleven forty four, ग्यारह परसेंट Shiba Inu के प्राइस ऊपर चल रहे हैं। और हमने कल ही बात की थी कि Shiba Inu के जो सिग्नल्स हैं वो बुलिश सिग्नल हमको मिल रहे हैं और दो दिन पहले जैसी रैली दिखाई फिफ्टी परसेंट तक, उसके बाद बाइंग प्रेशर Shiba Inu पे काफ़ी अच्छा है। पंद्रह पे एवलॉन्च इक्कीस डॉलर के साथ आ चुकी है, अठारह पे पॉलीगॉन है, यूनिस्वैप, लाइट कॉइन, लेकिन Shiba Inu का मार्केट कैप बढ़ रहा है यहाँ पे 6.35 बिलियन डॉलर का हो चुका है। जल्दी ही बारह नंबर पे भी आ सकता है, डाई को भी फ्लिप कर सकता है। और अगर हम Shiba Inu का हाई लो देखें तो यहाँ पे Shiba Inu के zero point four time zero eleven fifty seven की सीरीज़ चल रही है और टेन ज़ीरो सेवन का एक लो हिट किया और इलेवन सेवेंटी वन का हाई अपने हाई पे चल रहा है इस टाइम पे ट्वेंटी फोर आवर के, और सत्रह लाख चवालीस हज़ार लोगों की नज़र में पहुंचने वाला है। बारह परसेंट Shiba Inu ग्रीन में चल रहा है। Shiba Inu की पावर देखने को मिल रही है और ये बुर्ज खलीफा बनाता हुआ Shiba Inu फिर से, और ट्वेल्व की सीरीज़ जो है तकरीबन तकरीबन यहाँ पे Shiba Inu अगर आप देखेंगे ना टच करने वाला है। और अगर हम ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो Shiba Inu की ट्रेडिंग वॉल्यूम 43 परसेंट तक ग्रीन में चल रही है। तो आज Shiba Inu अच्छा बुलिश बना हुआ है, बारह परसेंट Shiba Inu के प्राइस ऊपर चल रहे हैं। ये कुछ करंट हाल है Crypto Market के। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे शिबेरियम के बारे में, कल भी हमने बात की और Shiba Inu का जो शिबेरियम है वो क्वार्टर थ्री में ही आएगा और क्वार्टर थ्री की स्टार्टिंग में जो जहाँ जितना भी हमने प्रोजेक्ट देखे हैं Shiba Inu के वो सब क्वार्टर की स्टार्टिंग में या मंथ की स्टार्टिंग में ही रिलीज़ होते देखे हैं। तो जुलाई की स्टार्टिंग में जहाँ तक चांसेस हैं Shibarium public testnet to release in quarter three announces unification. तो यहाँ पे बिल्कुल क्वार्टर थ्री का टाइम स्टार्ट हो जाएगा जुलाई से, जुलाई रहेगा फर्स्ट मंथ। तो जुलाई में जो है जहाँ तक अब चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं कि शिबेरियम जुलाई में लॉन्च होने वाला है और इसका इम्पैक्ट Shiba Inu पे काफ़ी ज़्यादा देखने को हमें मिल सकता है। लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में Shiba Inu की बर्निंग की बात करें तो 75 मिलियन टोकन्स जो हैं लास्ट 24 आवर में बर्न हुए हैं। नेक्स्ट अपडेट है Ethereum whale blue whale double zero seven two को लेके। कल भी इसने matic कॉइन को लेके काफ़ी ट्रांजैक्शन किए थे।
और उसके बाद भी काफ़ी ट्रांजैक्शन किए हैं। आज अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ट्रांजैक्शंस हुए हैं और, और फिर से, फिर से इसने 10 मिलियन जो है matic कॉइन खरीदे हैं, 10 मिलियन। कल 11 मिलियन एक ट्रांजैक्शन में ख़रीदे थे, बाकी ट्रांजैक्शंस में और ख़रीदे थे। तो पहला ट्रांजैक्शन है 10 मिलियन का, 6.6 मिलियन डॉलर के जो है यहाँ पे matic कॉइन इसने फिर से ख़रीदे हैं। काफ़ी ज़्यादा एक्यूमुलेट कर रही है वेल्स। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा एक्यूमुलेशन हो रहा है यहाँ पे आ, वेल्स की तरफ से। और ये 6 मिलियन डॉलर के जो है यहाँ पे matic कॉइन पहले ट्रांजैक्शन में इसने खरीदे, 298 पे इसकी रैंक। इसके बाद ये दूसरा ट्रांजैक्शन है जिसके अंदर 47 लाख, अगर आप देखेंगे 47 लाख यहाँ पे matic कॉइन इसने दूसरे ट्रांजैक्शन के अंदर खरीदे हैं 2.7 मिलियन डॉलर के, और 340 पे इसकी रैंक है। ये भी एक बड़ा ट्रांजैक्शन किया है। अगला ट्रांजैक्शन है इथीरियम वेल क्वोथ का। तो अगर आप देखेंगे क्वोथ ने भी यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन किया और 21 तकरीबन तकरीबन 2 मिलियन जो है यहाँ पे matic कॉइन जो है यहाँ पे ख़रीदे हैं और 1.2 मिलियन डॉलर की यहाँ पे वैल्यू है इन कॉइन्स की। तो तीन ट्रांजैक्शन हो गए matic के, भर भर के यहाँ पे matic कॉइन्स को वेल्स ने एक्यूमुलेट किया है, ख़रीदा है। पिछले दो दिन से वेल्स काफ़ी ज़्यादा matic की बाइंग कर रही हैं। ये फोर्थ ट्रांजैक्शन है Ethereum whale blue whale double zero seven two का। इस वेल ने काफ़ी ज़्यादा matic कॉइन खरीदे हैं और इसने खरीदे हैं 4 मिलियन। इस ट्रांजैक्शन में अगर आप देखेंगे 4 मिलियन है, तकरीबन तकरीबन 50 लाख के करीब जो है यहाँ पे matic कॉइन खरीदे गए हैं। और यहाँ पे ये एक बहुत बड़ा नंबर है 2.9 मिलियन डॉलर के। आप खुद सोच सकते हो कितने यहाँ पे कॉइन्स खरीदे गए हैं पिछले दो दिन में। कल भी हमने आपको matic को लेके अपडेट दिए थे सब। ये है पांचवा ट्रांजैक्शन और ये है इथीरियम वेल ब्लेक का। ब्लेक का भी एक नई वेल का यहाँ पे नाम ऐड होता हुआ और इसने खरीदे हैं यहाँ पे 19 लाख matic coin 1.1 million dollar के। रैंक आती है 180 पे। 19 लाख इसने खरीद लिए हैं, 1 मिलियन, 1.9 मिलियन। नेक्स्ट अपडेट है सेल्सियस को लेके। सेल्सियस ने जहां विड्रॉल्स को रोका, कितना कुछ Crypto Market के अंदर सेल्सियस ने जो किया, सेल्सियस नेटवर्क ने। लेकिन अगर आप देखेंगे ये जो क्रिप्टो लेंडर्स लेंडर सेल्सियस नेटवर्क है, ये पिछले 10 दिन के अंदर नौ दो सौ नब्बे परसेंट तक इसके प्राइस बढ़े हैं। गिर भी गया था, 290 परसेंट जो है इसके प्राइस बढ़े हैं। क्यों? क्योंकि वेल्स ने एक्यूमुलेट किया है बहुत ज़्यादा इसको और हैवीली एक्यूमुलेट किया गया है वेल्स की तरफ से, तभी इसके प्राइस जो है यहाँ तक मतलब 10 दिन के अंदर इतने ग्रीन में भी हमको देखने को मिले। तो बहुत सारी एक्सचेंजेस हायरिंग कर रही हैं, बहुत सारी एक्सचेंजेस अपनी वर्क फोर्स को कम कर रही हैं। जो वर्क फोर्स को कम कर रही हैं उस लिस्ट में नाम आ गया है बिट पैंडा का भी।
Bitpanda to let go of around 300 workers amid crypto market down. तो 1000 एम्प्लॉयज़ हैं बिट पांडा के और यहाँ पे 730 तक जो है यहाँ पे अब एम्प्लॉयज़ रहेंगे और ये भी अपनी वर्क फोर्स को जो है यहाँ पे रिड्यूस कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट है मार्क जुकरबर्ग को लेके। मेटा के जो सीईओ हैं उनका बिलीव है कि metaverse will have billion people by 2030 और ये चीज़ हम भी कह रहे हैं कि 2030 तक आने वाले कुछ सालों में मेटावर्स की मार्केट काफ़ी बड़ी मार्केट होने वाली है और जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं Crypto Market के अंदर मेटावर्स से जुड़े हुए, तो मेटावर्स भी फ्यूचर ही है और मेटावर्स के कॉइन्स भी फ्यूचर हैं और यहाँ पे बिलियंस ऑफ पीपल और कंपनीज बहुत सारी मेटावर्स से जुड़ जाएंगी, बहुत सारी कंपनीज जुड़ जाएंगी, एक बड़ी मार्केट बन जाएगी सिर्फ अकेला मेटावर्स का। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। नेक्स्ट अपडेट है वर्ल्ड क्रिप्टो कॉन्फ्रेंस 2022 को लेके। जी हाँ, world crypto conference 2022 for the first time held in Zurich Switzerland. तो स्विट्ज़रलैंड के अंदर ये जो है यहाँ पे वर्ल्ड क्रिप्टो कॉन्फ्रेंस होने वाला है और ये जो कॉन्फ्रेंस होगा 13 से 15 जनवरी को होगा 2023 में, बिल्कुल नए साल की स्टार्टिंग में। और यहाँ पे आप डेट भी देख सकते हैं, वर्ल्ड क्रिप्टो कॉन्फ्रेंस। तो एक बहुत बड़ा इवेंट फिर से क्रिप्टो को लेके होने वाला है नए साल की स्टार्टिंग में और 13 टू 15 जनवरी 2023 को ये जो है वर्ल्ड क्रिप्टो कॉन्फ्रेंस होने वाली है स्विट्ज़रलैंड के अंदर। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो NFTs are going to flip cryptocurrencies in the next decade. तो ये कहना है वन कंफर्मेशन फाउंडर का और निक ने ये चीज़ें कही हैं, the founder of crypto focus investment firm One Confirmation has said that NFTs are going to flip cryptocurrencies in the next decade. तो यहाँ पे ये चीज़ कही गई है कि NFTs cryptocurrencies को भी यहाँ पे फ्लिप कर देगा नेक्स्ट डिकेड के अंदर, ठीक है, अगले कुछ साल के अंदर। तो देखते हैं ऐसा कुछ होगा या नहीं होगा। यही कुछ cryptocurrency news and updates थी। I hope इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। तो किसी भी क्रिप्टो या shiba Inu में किसी भी कॉइन में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप खुद से भी रिसर्च कर लें, वो बेहद ज़रूरी होती है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कर देना। नीचे डिस्क्रिप्शन में Twitter टेलीग्राम के लिंक है, ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलते रहते हैं। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।